भारत एक दिरिष्टी में इसका फास्ट रिविजन इस वीडियो में हम करने वाले हैं यदि आप BPSC सिचक भरती एकजाम की तियारी करते हैं तो यह वीडियो आपके लिए काफी महत्वपूर्ण है देखिए सबसे पहले हम बात करते हैं भारत की अवस्थिती कहां अस्थित है तो यह जो है उत्री गोलार्द में है एवं पुर्वी देसांतर में इसको रट जाएए उत्री गोलार्द एवं पुर्वी देसांतर में ठीक है आकरती कैसी है चतु सकुनिये है राजधानी कहां है नई दिली में है भारत की जलवायू कैसी है मानसुनी जलवायू है ठी हाइस है कि अंदर साशित प्रदेशों की कुल संख्या कितनी है तो आठ है कुल शेत्रफल 32,87,263 बर्ग किलोमीटर याद रखने के लिए शुरू में भी तिन और अंती में भी तिन ठीक है विस्व शेत्रफल में भारत का प्रतिसत कितना है 2.42 प्रतिसत हमेशा रट जाए को शेत्रफल में भारत से 6 बड़े देश कौन-कौन है पहला रूस दूसरा कनाड़ा तिसरा चीन चौथा अमेरिका पाचमा ब्राजिल छठा अस्टेलिया और सत्मा भारत और आठमा क्या है कौन है अर्जिंटीना तो याद रखेंगे तो हमारा देश सत्मा है चाह ये सा हिंदी है भारत में सरवधी कौन सा भासा बोली जाती है तो हिंदी सबसे वड़ा जन जाती है भील दूसरा गोंड है ठीक है अगला है अचांसिय बिस्तार जो कि काफी महत्वपोन है एक्जाम में हमेशा पूछा जाता है अचांसिय विस्तार है आठ डिगरी चार इंञे आगे देखें देशांत्र यह अस्थिती क्या है तो 68 डिगरी साथ मिनेट से 97 डिगरी 25 मिनेट जो है पूरी इंश्ट लिखा रहेगा और यदधी इंट लिखा रहेगा उप्सन में बनों इढ़े रहे हैं उत्तर से दच्छिनралंबाई कितना है तो 3214 किलो मेटर इसका उत्तर से दच्छिन के और लंबाई है पूरब से पच्छिम के और लंबाई कितना है तो 293 किलो मेटर है यहाद रहेगा चलिए पश्मी बिंदू तो पश्मी बिंदू आपका है गुहार मोती जिसको गौर माता बोलते हैं जो गुजरात में है क्योंकि पश्मी जो राज है गुजरात है और पूर्वी राज कौन है अरनाचल प्रदेश है ठीक है उत्री बिंदू इंद्राकॉल जो लदाक में है सियाचीन गलेसियर में कारा कुरम दर्रे में पहले जमुक कस्मीर लेकिन उसको अब लदाक बनाया गया है जमुक का भाग उसको दो भागो में बाटा गया है जो कि अवला दाक छेतर में आ गया है इंद्राकॉल आगे देखे भारत के मुक भोमी का दशनी बिंदू कोंचा है अने नाम इसका है पिंग मिलियन या पारस पॉइंट पारशन पोइंट आगे है दशनी मिंदू भूमाद रेखा से कितनी दूरी पर है तो 876 किलो मेटर है याद रखेंगे यह भूमाद रेखा से दशनी मिंदू की दूरी है अस्थल सीमा की कुल लंबाई है 15200 किलो मेटर अस्थल सीमा जो है भारत की उसकी लंबाई है 15200 किलो मेटर जबकि मुख भूमी के तट का जो लमबाई है एक सट किलोमीटर है मुख भूमी के तट का लमबाई है किलोमीटर है दीपो आई कितना है दीपो सहित innovate 7516 आपका मिलेगा 7516.06 छे भी लिख सकते हैं मićर दिया जाता है अगर यह नहीं रहा तो 4516 लगा सकते है कोई दिकत नहीं समूदर तर्ट से लगए राजियों की संख्या कितना है संबूदर तर्टसे लगए संख्या है यह जो सब्सेट चोटी तक तरीखावला राज जो है गोबायास सब्सेटी तक रिखावाला कें धृष्री पर्दिस अन्डवान इमम निकवार्दीपसमूह उणिस यह सबसे लंबी तड़ है उछले इस आगे चलते हैं कि भारत या भारत का दूसरी सरवाधीक के लंबी तत रखव यहाँ डश्हीन भारत की सबसे लंबी तत रेखावला राज कौन है आंद्र प्रदिस है सरवाधिक नगरी कृत राज महाराष्ट है नियूंतम नगरी कृत राज जो है हिमाचल प्रदिस है सरवाधिक बन अचाधित राज मद प्रदिस है बन से चाधित राज सबसे अधिक कहा है मद प्रदिस में है सबसे नियूंतम बन आचाधित राज हर्याना है वहां सबसे नियुंतम बन है और सरवधिक बरसा मानसी राओं मिंगाले में होता है नियुंतम बरसा जो है ले लदाक में होता है सबसे कम बरसा और सबसे ठंड़ा अस्थान द्रास लदाक में है सबसे ठंड़ा और हिमाले से लगे राजियों क सब्सक्राइब कर लीजिए और मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक ले जाएं